नमस्कार PRADESHIK समाचार दर्शन के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ दीपा सिंह। आज के इस अंक में हम बात करेंगे पिछले एक सप्ताह में हुई गतिविधियों की। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस अंक की। कार्यक्रम में सबसे पहले बात निवाड़ी जिले की। निवाड़ी जिले में वृक्षारोपण अभियान के तहत जिला कलेक्टर अरुण कुमार विश्वकर्मा के निर्देशन में सतत रूप से वृक्षारोपण अभियान चलाया जा रहा है। जिले में अभी तक दस हजार वृक्ष लगाए जा चुके हैं। ये अभियान अभी भी जारी है। पेश है हमारे संवाददाता की एक रिपोर्ट।
निवाड़ी जिले में वृक्षारोपण अभियान निवाड़ी जिले के कलेक्टर अरुण कुमार विश्वकर्मा के निर्देशन में कराया जा रहा है, जिसको लेकर के प्रत्येक विभाग के अधिकारियों के द्वारा अंकुर अभियान एवं एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत वृक्षारोपण का कार्य किया जा रहा है। उन वृक्षों की तार फेंसिंग एवं सिंचाई की समुचित व्यवस्थाएँ भी की जा रही हैं ताकि ये पेड़ वृक्ष बन के हरियाली फैलाएँ। निवाड़ी जिला पंचायत सीईओ रोहन सक्सेना के द्वारा निवाड़ी जिले की प्रत्येक ग्राम पंचायत में बड़े स्तर पर वृक्षारोपण अभियान कराया जा रहा है, जिसको लेकर के हर ग्राम पंचायत में वृक्षारोपण कार्यक्रम आयोजित कराए जा रहे हैं। PRADESHIK समाचार दर्शन के लिए निवाड़ी से विवेक दांगी।
वहीं पन्ना जिले में भी एक पेड़ मां के नाम अभियान चलाया जा रहा है। इस मौके पर जिलेवासी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
पन्ना जिले में एक पेड़ मां के नाम अभियान जमकर चलाया जा रहा है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के इस अभियान में जिले में नेता अभिनेता से लेकर अधिकारी कर्मचारी और समाज सेवी संस्थाएँ एवं आम नागरिक बढ़ चढ़कर भाग ले रहे हैं। खजुराहो सांसद एवं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने पन्ना के कुंजवन स्थित विद्यालय परिसर में फलदार वृक्ष लगाकर इसका शुभारंभ किया। मोदी के इस अभियान को पन्ना विधायक एवं पूर्व मंत्री बृजेंद्र प्रताप सिंह, गुन्नौर विधायक डॉक्टर राजेश वर्मा और पवई विधायक प्रहलाद लोधी ने भी एक पेड़ मां के नाम रोप कर अभियान को गति प्रदान की। उधर नगर पालिका परिषद पन्ना के सौजन्य से शहर के बाईपास स्थित गौशाला में एक पेड़ मां के नाम अभियान अंतर्गत बृहद स्तर पर पौधरोपण किया गया। पौधरोपण महाअभियान में आयोजित कार्यक्रम में नगर पालिका अध्यक्ष मीना पांडे सहित कलेक्टर सुरेश कुमार, विधायक प्रतिनिधि विष्णु पांडे, सीएमओ शशि कपूर गढ़पाले, स्वयंसेवी संस्था के प्रतिनिधि सहित गणमान्य नागरिकों ने भी सहभागिता कर नीम, अशोक और अन्य प्रजाति के पौधों का रोपण कर सेल्फी ली और वायुदूत अंकुर ऐप पर अपलोड की। इस दौरान रोपे गए पौधों की सुरक्षा तथा नियमित अंतराल पर पौधों की स्थिति का अवलोकन कर ऐप पर फोटो अपलोड करने का संकल्प भी लिया गया। जिला कलेक्टर द्वारा पौधरोपण उपरांत गौशाला परिसर का अवलोकन भी किया गया। उन्होंने रोपित पौधों की सुरक्षा के लिए आवश्यक व्यवस्थाओं के संबंध में भी निर्देशित किया। पन्ना जिले में शासन के निर्देशानुसार जिले में संचालित पौधरोपण महाअभियान में वर्षा ऋतु के दौरान पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग, उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग, वन और नगरीय विकास एवं आवास विभाग द्वारा विभागवार लक्ष्य निर्धारित कर पौधरोपण कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस क्रम में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत आठ विभागों को पैंतीस हजार वृक्षारोपण का लक्ष्य निर्धारित कर वायुदूत ऐप पर फोटो अपलोड करने के निर्देश दिए गए हैं। इसके लिए जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी संघ प्रिय को नोडल अधिकारी का दायित्व सौंपा गया है। पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग को नौ हजार, वन विभाग को आठ हजार, शिक्षा विभाग को पांच हजार, उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग को चार चार हजार, महिला एवं बाल विकास विभाग को तीन हजार तथा सहकारिता, खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति और लोक स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा विभाग को एक एक हजार पौधरोपण का लक्ष्य आवंटित किया गया है। वृक्षारोपण महाअभियान में विभिन्न शासकीय कार्यालय परिसरों में भी कार्यालय प्रमुखों और अन्य लोक सेवकों द्वारा फलदार एवं छायादार पौधों का रोपण किया जा रहा है। PRADESHIK समाचार दर्शन के लिए पन्ना से मैं दिलीप कुमार शर्मा।
वहीं रायसेन जिले में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत निरंतर पौधरोपण किए जाने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान में आम नागरिकों की सहभागिता को लेकर नगरीय निकाय और ग्राम पंचायत स्तर पर कार्यक्रम आयोजित करते हुए जिले के नागरिकों को पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक किया जा रहा है।
पौधारोपण के इस महाअभियान में नागरिकों को पर्यावरण के संरक्षण की दिशा में जागरूक करते हुए पर्यावरण के महत्व के विषय में विस्तार से जानकारी भी प्रदान की जा रही है। रायसेन के जिला कलेक्ट्रेट परिसर में पुलिस लाइन परिसर सहित नगर के प्रमुख स्थानों एवं पार्कों व शासकीय खाली जमीन पर पौधारोपण किया जा रहा है। रायसेन कलेक्टर अरविंद दुबे ने बताया कि एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत सरकार की मंशा के अनुरूप अधिक से अधिक पौधे रोपित किए जा रहे हैं और उनकी देखभाल का नागरिकों को संकल्प भी दिलवाया जा रहा है। कलेक्टर ने बताया कि जिले में शासकीय कार्यालय, शासकीय स्कूल, शासकीय कॉलेज सहित निजी स्कूल कॉलेजों में भी एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत पौधारोपण किया जा रहा है। वहीं जिला पंचायत सीईओ श्रीमती अंजू पवन भदौरिया ने बताया कि ग्रामीण विकास विभाग के निर्देश पर जिले की प्रत्येक पंचायत प्रत्येक गांव में पौधारोपण किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि रायसेन जिले में पौधारोपण किए जाने के लिए 21 लाख पौधे लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया है। इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए निरंतर पौधारोपण अभियान चलाते हुए नागरिकों को पर्यावरण संरक्षण का महत्व बताया जा रहा है। उन्होंने बताया कि वन विभाग, पुलिस विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, जिला पंचायत सहित जिले के समस्त शासकीय विभागों सामाजिक संस्थाओं एवं जिले के गणमान्य नागरिकों का भी एक पेड़ मां के नाम अभियान में सहयोग प्राप्त किया जा रहा है। एसपी विकास कुमार सहवाल ने बताया कि जिले में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत जिले के समस्त थाना क्षेत्रों में पौधारोपण किया जा रहा है और पुलिस कर्मियों द्वारा इस अभियान में बढ़ चढ़कर भाग लिया जा रहा है। वन विभाग के डीएफओ विजय कुमार ने बताया कि एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत वन ग्राम एवं वन भूमि पर पौधारोपण के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है। हमारी कोशिश पूरी है कि जिले की वन भूमि में अधिक से अधिक पौधारोपण करते हुए उसका संरक्षण कर सकें। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए रायसेन से मैं विनीत माहेश्वरी।
रीवा में नए कानून देश में लागू होने के बाद जिले में भी नई धाराओं के साथ अपराध पंजीबद्ध होने शुरू हो गए हैं। पीड़ितों की सुविधा के लिए आरंभ की गई नई प्रणाली के तहत ई एफआईआर की भी व्यवस्था मिलनी आरंभ हो चुकी है। रीवा जिला की प्रथम ई एफआईआर जिले के जनेह में दर्ज हुई। बता रही हैं हमारी संवाददाता।
नए कानून देश में लागू होने के बाद जिले में भी नई धाराओं के साथ अपराध पंजीबद्ध होने शुरू हो गए हैं। पीड़ितों की सुविधा के लिए आरंभ की गई नई प्रणाली के तहत ई एफआईआर की भी व्यवस्था मिलनी आरंभ हो चुकी है। रीवा जिले की प्रथम ई एफआईआर जिले के जनेह में दर्ज हुई है। वहीं एक जुलाई से नया कानून लागू होने के साथ ही जिला मुख्यालय सिविल लाइन थाना में प्रथम एफआईआर दर्ज की गई। एफआईआर स्वयं रीवा जोन आईजी महेंद्र सिकरवार ने अपने हाथों से दर्ज की। पुलिस ने महिला की शिकायत पर दो सौ छियानवे, तीन सौ इक्यावन बटे दो भारतीय न्याय संहिता के तहत अपराध दर्ज किया। नए कानूनों की जानकारी आमजन को देने और ई एफआईआर की प्रक्रिया को समझाने के लिए पुलिस प्रशासन द्वारा लगातार जागरूकता कार्यक्रमों के भी आयोजन किए गए।
हमारी रीवा संवाददाता आरती श्रीवास्तव ने एसपी रीवा विवेक सिंह से बातचीत की।
ये एक जुलाई से जो नया कानून न्याय संहिताएँ लागू हुई हैं उसमें ई एफ I R का भी प्रावधान है और जिसमें अभी हमारे ज़िले में एक ई एफ I R थाना जनेह में चोरी की इसमें दर्ज हुई है और इसके अतिरिक्त अभी अन्य एफ I R नहीं है। आ, सभी नागरिकों को बताया जाना, फिर से बताना चाहूँगा कि इस प्रावधान में आप कहीं से भी आप ई एफ I R कर सकते हैं। ई एफ I R करने के उपरांत आपको तीन दिवस के अंदर थाने पे आना पड़ेगा ताकि आप पूरी डिटेल्स और भी जो पुलिस की आवश्यकता होंगी उसको बता के और फिर आप फॉर्मल जो एफ I R होती है वो रजिस्टर हो जाएगी वहाँ पे। तो आप कहीं से दूर से आप ई एफ I R करने के तीन दिन के अंदर थाने पे आइए और पूरी प्रक्रिया आपकी मदद के लिए रहेगी और जो भी हो सकता है उसमें वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
PRADESHIK समाचार दर्शन के लिए रीवा से मैं आरती श्रीवास्तव।
सतना और मैहर जिले में भी एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत जिले के सभी विभाग के विभागीय कार्यालयों के आसपास शासकीय भूमि, सड़क, तालाब, नहर के पास बड़ी संख्या में पौधरोपण किया जा रहा है। कहीं कहीं पर सामूहिक रूप से वृहद वृक्षारोपण भी किया गया।
पेड़ों से पूरा क्षेत्र हरा भरा हो जाए, इसलिए नीम, करंज, महुआ, बहेरा आदि कई प्रकार के बीज रोपित किए गए हैं। अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे सतना संवाददाता।
सतना और मैहर जिले में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत जिले के सभी विभाग के विभागीय कार्यालयों में आसपास शासकीय भूमि, सड़क, तालाब, नगर के आसपास बड़ी संख्या में पौधरोपण किया जा रहा है। कहीं कहीं पर सामूहिक रूप से बृहद पौधरोपण भी किया गया। नीम, करंज, महुआ, बहेरा आदि कई प्रकार के बीज भी रोपित किए गए। फलदार वृक्ष आम, अमरूद, जामुन, इमली आदि का भी रोपण किया गया। पौधरोपण करने के बाद उनका संरक्षण बहुत जरूरी है, इसीलिए उच्च अधिकारियों द्वारा पौधरोपण करने और उनकी रक्षा करने की भी शपथ आमजन को दिलाई जा रही है। मानव के साथ संपूर्ण जंतु प्राणी का जीवन वन, जल और हवा पर निर्भर है, जिसे बनाए रखने और पेड़ पौधों की माध्यम है। पेड़ हमें जड़ी बूटी, इलाज, भोजन, फल, छाया, अच्छा पर्यावरण, ऑक्सीजन, वर्षा जैसे जीवन के सभी साधन देते हैं। हमें प्राकृतिक संतुलन बनाए रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना भी चाहिए। PRADESHIK SAMACHAR DARSHAN के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
अब बात सीहोर जिले की। प्रदेश में चल रहे एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत सीहोर जिले में भी उत्साह दिखाई दे रहा है। यहाँ के नगरवासी बढ़ चढ़कर पौधरोपण कर रहे हैं। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सीहोर संवाददाता।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI द्वारा पर्यावरण दिवस के अवसर पर प्रारंभ किए गए एक पेड़ मां के नाम अभियान सीहोर जिले में एक जन आंदोलन बन गया है। इसकी शुरुआत कलेक्ट्रेट कार्यालय परिसर में पौधरोपण के साथ हुई, जहां कलेक्टर प्रवीण सिंह सहित 200 से अधिक शासकीय सेवकों ने अपनी मां के साथ अनूठे अंदाज में उत्साह और उमंग के बीच पौधा लगाया। यही नहीं, जिन शासकीय सेवकों की मां नहीं है, उन्होंने अपनी अपनी मां की स्मृति में भावुक होकर पौधारोपण किया। कलेक्टर प्रवीण सिंह ने अपनी इकहत्तर वर्षीय मां श्रीमती पुष्पा देवी के साथ पौधारोपण किया। इस अभियान के तहत जिले में 15 जुलाई तक 50 लाख पौधे लगाने का संकल्प लिया गया है। इस समय समूचे जिले में इस अभियान के तहत अधिक से अधिक पौधारोपण किया जा रहा है। ये आंदोलन जिले में एक पर्यावरण आंदोलन बनकर उभरा है। शासकीय सेवकों के साथ अशासकीय लोग और विभिन्न संगठन बढ़ चढ़कर इसमें अपनी सहभागिता का निर्वहन कर रहे हैं। इस अभियान को लेकर कलेक्टर प्रवीण सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि
सीहोर जिले में एक पेड़ मां के नाम अभियान के अंतर्गत प्रत्येक ग्राम पंचायत में और शहरी क्षेत्र में व्यापक स्तर पर पौधारोपण करने की तैयारी है। जिले के सभी जनप्रतिनिधि इस अभियान में बढ़ चढ़कर भाग ले रहे हैं। सीहोर जिले में लगभग 50 लाख पौधरोपण की तैयारी है। अधिकांश जगह पर गड्ढे खुद चुके हैं। पौधों को रोपने की तैयारियां लगभग पूर्णता की ओर है। वन विभाग इसमें लगभग 30 लाख के आसपास पौधारोपण कर रहा है और बाकी सभी जगह हम लोगों ने हॉर्टिकल्चर के माध्यम से, नरेगा के माध्यम से, विभिन्न शासकीय योजनाओं के माध्यम से, सभी सरकारी कैंपसेज में और सभी विभागों के माध्यम से व्यापक स्तर पर वृक्षारोपण और पौधारोपण की तैयारी हम लोगों की है और हम लोग कर भी रहे हैं।
समाचार दर्शन के लिए सीहोर से प्रदीप सिंह चौहान।
PRADESHIK SAMACHAR दर्शन के इस अंक में इतना ही। अगले सप्ताह फिर होगी आपसे मुलाकात इसी दिन इसी समय पर। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।